ये देखिए कितना क्रिस्पी है, बहुत ही क्रिस्पी है ये।
Hello everyone, welcome back to our channel. Hello friends, मैं पूनम स्वागत करती हूँ आपका cooking passion चैनल में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ बहुत ही हेल्दी nashta recipe शेयर करूँगी। फ्रेंड्स, हेल्दी इसलिए क्योंकि हम गेहूं के आटे से बना रहे हैं और गेहूं का आटा तो हम रेगुलर यूज़ करते हैं, इसलिए हेल्दी आप इसको बच्चों को टिफिन बॉक्स में भी दे सकते हैं या कभी भी इवनिंग में टी टाइम या मॉर्निंग में breakfast में भी आप इसको बनाकर इंजॉय कर सकते हैं। और बहुत ही ईजी तरीके से मैंने इसे बनाया है, बेसिक मसालों से और बेसिक इंग्रेडिएंट से जो किचन में अवेलेबल होते हैं। तो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर और भी हेल्दी nashta recipe अपलोड है, आप चेकआउट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट बना हुआ है, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगी, वहां से भी देख सकते हैं। और बहुत ही ऑसम और डिलीशियस से स्नैक्स recipe भी हैं जो बच्चों को बहुत ही पसंद आएंगे। ट्राई ज़रूर करना, चेकआउट कर सकते हैं आप मेरे चैनल पर और बनाकर ट्राई करना, फीडबैक जरूर बताना और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए recipe बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने में फ्रेंड्स मैंने गेहूं का आटा एक कप छान कर लिया है। आप किसी कटोरी या कप का मेजर लेकर ही सारी चीज़ों को तभी बनाएं, उसी हिसाब से मेजर को रखें। और मैंने तीन छोटे साइज़ के आलू को बॉयल करके इसे मैंने पोटैटो मैशर से मैश कर लिया है। एक छोटे साइज़ का गाजर उसे भी मैंने कद्दूकस करके लिया है। आप कोई भी सैलड सब्जियां इसमें डाल सकते हैं हेल्दी वर्जन करने के लिए, क्योंकि बच्चे तो ऐसे सैलड सब्जियां खाते नहीं, तो इसमें आप डाल सकते हैं। एक छोटे साइज़ का प्याज उसे भी मैंने फाइन चॉप किया है। स्वाद अनुसार नमक, नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रखें। हाफ का गेहूँ का आटा मैंने अलग डिवाइड किया है और दो बड़ा चम्मच मैंने सूजी ली है। कोई सी भी सूजी आप ले सकते हैं, बारीक वाली, मोटी वाली। और मैंने थोड़े से तिल लिया है, सफ़ेद तिल, वन टीस्पून चिली फ्लेक्स, दो हरी मिर्च जिसे बाइट्स में कट किया है मैंने, थोड़ा सा कटा हुआ धनिया, वन फोर्थ टी स्पून साबुत जीरा, दो पिंच हींग, हाफ टी स्पून अजवाइन, वन टीस्पून तीखी लाल मिर्च, वन टीस्पून गरम मसाला, वन टीस्पून चाट मसाला चटपटा फ्लेवर के लिए। और अब हम सबसे पहले गेहूं के आटे में वन फोर्थ टी स्पून नमक को ऐड करेंगे। फर्स्ट नमक की क्वान्टिटी कम ही रखेंगे क्योंकि हम अभी अलग-अलग जगह भी नमक यूज़ करेंगे, अभी हम आपको दिखा देंगे। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका हम सेमी डो लगाएंगे। बहुत ज़्यादा लूज या बहुत ज़्यादा हार्ड डो नहीं लगाना है और पानी को एक साथ नहीं ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, बहुत ही हेल्दी है, आप इसको बनाकर नाइट में रख सकते हैं, बच्चों को मॉर्निंग में आप इसे फ्राई करके दे सकते हैं, फ्रिज में आप रख सकते हैं, किसी टिफ़िन में करके देखिए। ऐसे सेमी डो लगाना है आपको। अब इसको हम ढककर थोड़ी देर के लिए रेस्ट पे रख देंगे जिससे सेट हो जाए। उसके बाद हम आपको आगे का प्रोसेस दिखाते हैं। अब आलू में हम प्याज को ऐड कर लेंगे, गाजर को भी, कटी हुई हरी मिर्च, वन फोर्थ टी स्पून नमक, हींग और जीरा, तीखी लाल मिर्च, गरम मसाला, चाट मसाला, फ्रेंड्स, आप इसमें पनीर भी ग्रेट करके डाल सकते हैं या चीज़ भी डाल सकते हैं आप, आपकी चॉइस है। हरा धनिया को भी डालकर अब इसको मिक्स कर लेंगे। आप अपने मनपसंद इसमें कोई भी सलाद सब्जी या चीज़ या पनीर को भी डाल सकते हैं, जो आपके बच्चे लाइक करते हों वो सब चीज़ इसमें आप ऐड कर सकते हैं। टोटली ऑप्शनल है। आप जिस जितना हेल्दी बनाना चाहें तो कोई भी सलाद सब्जी डाल सकते हैं, या टेस्टी और ज़्यादा बनाना चाहें तो आप इसमें पनीर या चीज़ का भी यूज कर सकते हैं। आप सूजी को ऐड कर लेंगे। हाफ कप जो मैंने गेहूं का आटा लिया था उसमें मैंने अजवाइन को भी डाल दिया है, सफ़ेद तिल को भी डाल दूँगी। फ्रेंड्स, ये बहुत ज़्यादा कैल्शियम होता है इसमें और टेस्ट भी आता है। चिली फ्लेक्स को भी डाल दूँगी, वन फोर्थ टी स्पून नमक को भी डाल दूँगी। फ्रेंड्स, देखा मैंने तीन जगह पे नमक का यूज़ किया, इसीलिए आप नमक की क्वांटिटी कम ही रखें, एक साथ ना ऐड करें, थोड़ा थोड़ा करके आप डालें। अब इसको मिक्स कर लेंगे और पानी डालकर हम इसका गाढ़ा घोल बना लेंगे। फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है आपको और बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं करना है, सेमी कंसिस्टेंसी रखनी है आपको। ये देखिए, और फ्रेंड्स इसमें अभी सूजी ऐड की है तो इस वजह से रखने पर और ज़्यादा ये थिक हो जाएगा, इसलिए मैंने थोड़ा सा अभी पतला बनाया है। अभी ये थोड़ी देर के लिए रेस्ट पे रहेगा। इतने में आगे का प्रोसेस कर लेते हैं। अब डो को मसल कर दोबारा से सॉफ्ट कर लूँगी। और मैंने पूरे आटे से एक इतना बड़ा लोई बना ली, उसे मैंने सूखे आटा से डस्ट कर लिया है। और इस आप जब भी बेलें किसी बड़े प्लेटफॉर्म पे बेलें, क्योंकि हमको बड़ा रोटी बेलना है तो आप बड़ा प्लेटफॉर्म ही लें कोई भी। आप चकले पे बेलेंगे तो छोटा रहेगा, ये देखिए। और इसकी थिकनेस ऐसे सेम ही रखनी, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं बेलना और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं, जैसे रेगुलर रोटी बनाते हैं वैसा ही बेलना है। और जो स्टफिंग बनाई थी उसको रख देंगे और उसको हल्के हाथों से फैला देंगे। और फ्रेंड्स साइड में आप इस थोड़े से इसके छोड़ दें किनारे पे, जिससे हम फोल्ड करेंगे तो फोल्ड करने में आसानी होगी। और अच्छे से इसको बराबर से फैला लेंगे। ये देखिए फैला लिया। अब ऐसे उठाते हुए इसको रोल करेंगे। और फ्रेंड्स मेरे चैनल पर गेहूं के आटे से बने हुई और भी हेल्दी nashta recipe अपलोड हैं, सूजी से बने हुए बहुत ज़्यादा ऑसम डिलीशियस से nashta recipe अपलोड है, आप चेकआउट कर सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगी। और बहुत ही डिलीशियस स्नैक्स भी अपलोड हैं, प्लेलिस्ट बना हुआ है, आप चेकआउट कर सकते हैं। मैं इन बटन पे लिंक दे दूंगी, आप वहां से भी देख सकते हैं। और इसके किनारे भी ऐसे हम फोल्ड कर देंगे अंदर की साइड, और ऐसे चिपका देंगे जिससे ये खुले नहीं और बराबर कर लेंगे हाथों से और इसको फिर से एक बार ऐसे गोल गोल घुमाते हुए इसको सेप दे देंगे। ये देखिए बहुत ही झटपट बन जाने वाला है ये नाश्ता और हेल्दी भी है। आप इसको कभी भी बनाकर रख लें फ्रिज में, एक से दो दिन आप इसको रख सकते हैं टिफ़िन बॉक्स में करके। आप इसको फ्राई कर लें जब भी आपको खाना हो या नाइट में बना लें तो बच्चों को मॉर्निंग में दे सकते हैं फ्राई करके। ये देखिए मैंने सारे कट लगा लिए हैं और इसको थोड़ा सा साइड से हम इसको सेप दे देंगे, एडजस्ट कर लेंगे। ये देखिए ऐसे दोबारा से दिखा देती हूँ और हल्के हाथों से फिर हम इसको प्रेस कर देंगे, बहुत ज़्यादा नहीं प्रेस करना है। ऐसे ही सारे करके आप टिफ़िन में करके फ्रिज में रख सकते हैं। देखिए मैंने गैस को ऑन करके कढ़ाई को गैस फ्लेम को हाई रखा है, मैंने रिफाइंड ऑयल डाल दिया है और ऑयल थोड़ा सा गर्म होते ही हम गैस को लो कर देंगे। हम फिर लो पर ही इनको फ्राई करेंगे और ये घोल को हम दोबारा से मिला लेंगे। और देख सकते हैं आप ये कितना थिक हो गया है, इसीलिए मैंने थोड़ा सा पतला रखा था क्योंकि इसमें सूजी को ऐड किया था। और आप स्पून से या हैंड से भी इसको ऐसे डिप कर लें और इसका एक्स्ट्रा बैटर निकाल दें, मैंने आपको दिखाया है। और एक एक करके मैंने डाल दिया है। लो फ्लेम पे ही हम इनको थोड़ा देर फ्राई होने देंगे, फिर दूसरे साइड पलटेंगे। इतने फ्रेंड्स हम इस बचे हुए नाश्ता को हम एक कटोरी में करके इसको ढक के रख सकते हैं। आप किसी भी टिफ़िन में भी करके आप इसको रख सकते हैं। जब भी आपको खाना हो आप इसको निकाल कर फ्राई कर सकते हैं। एक से दो दिन आप इसको स्टोर कर सकते हैं फ्रिज में। ये देखिए मैं भी ये नाश्ता अभी नहीं फ्राई करूँगी, एक बैच में फ्राई करूँगी। और आपके पैन या कढ़ाई में जितने आए आप एक बार में उतने ही डालें और थोड़ी देर फ्राई होने के बाद ही इनको दूसरे साइड आप आराम से फोक, स्पून या किसी भी कलछी से पलट दें। ये देखिए मेरा ये कितना अच्छा इस पर कलर आ गया और कितना क्रिस्पी ये बनकर तैयार हुआ। मेरा ये हेल्दी गेहूँ से के आटे से बना हुआ नाश्ता देखा मैंने तोड़ा तो कितना क्रिस्पी है। फ्रेंड्स आपको लग नहीं रहा कि गेहूँ के आटे से बना हुआ है और कितना औसम इसके अंदर स्टफिंग है। इसे मैंने केचप के साथ सर्व किया। आप किसी गर्मा गर्म एक चाय के साथ भी आप इसको एंजॉय कर सकते हैं, किसी भी होममेड चटनी के साथ या विदाउट किसी चटनी या चाय के भी आप इसको ऐसे भी इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही औसम टेस्ट है इसका। तो I hope friends मेरी गेहूं के आटे से बना हुआ नाश्ता आपको पसंद आया हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और लाइक कमेंट भी करना। चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना जिससे मेरे आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको फटाक से मिल जाए। और अपना फीडबैक मुझे जरूर बताना recipe बनाने के बाद। Thanks for watching my video.